फ्रेश दूद और सबजी के लिए अब घंट उन्रजाद में बिग बिलिस पर आउडर करें और 10 मिनिट में पाएं अपने ग़र फ्रेश दूद और सबजी तुरंट डाउनलोड करें बिग बिलिस एप खुशियों की अपनी दुटा वर्तमान में हल्दी की कटाई और उसे पकाने की प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है अब हल्दी की बिक्री भी शुरू हो गई है इस साल बे मौसम बारिश और जलवाई परिवर्तन ने सीजन की हर फसल को नुकसान पहुचाया है हल्दी की फसलों को भी नुकसान पहुचा था बारिश का पानी खेतों में जमा होने से हल्दी की फसल सड़ गई थी देश में हल्दी का अधिकांच उत्पादन महराष्ट में होता है इसलिए ये निश्चित था कि इससे उत्पादन प्रवावित होगा लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं हुआ इस समय बजारों में हल्दी की आवक बढ़ती दिखवी दिख रही है देश में हर दिन एक लाग बोरी हल्दी की बिक्री हो रही है मांग में बढ़ोतरी और उत्पादन बढ़ने से हल्दी की कीमतें फिलहाल स्थिर हैं किसानों को पकीवी हल्दी का 6,000 से लेकर 9,000 रुपे क्विंटल तक का रेट मिल रहा है किसानों का क्याना है कि पिछले कुछ महीने से हल्दी के दाम में कमी आई है लेकिन उमीद है कि आगे अच्छे दाम मिलेंगे बे मौसम और लगातार बारिश के कारण उत्पादन में गिरावट की उमीद थी लेकिन बदलते मौसम का हल्दी की फसल पर कोई असर नहीं पड़ा ऐसे में हल्दी के उत्पादन में कमी नहीं आई सांगली और हिंगोली हल्दी का प्रमुक बजार है यहां पर इस समय हल्दी की आवक बड़ी है और देश भर में एक दिन में एक लाख बोरी पिक रही है अधिक मांग के कारण इसकी दरें स्थिर है अनुमान है कि देश भर में 80-85 लाख बोरी का उत्पादन हुआ है इसलि उत्पादकों की अपैक्षाएं और अधिक बढ़ गई इसके अलावा क्रिशी विशेशग्यों ने भविश्यवारी की थी कि इस साल आवक कम होगी लेकिन उत्पादन में बड़ोतरी का असर सांगली बजार में देखने को मिला पिछले आठ दिनों में दरों में 400-500 पे त दिनों दिन बढ़ती जा रही है हल्दी के हर किस्म का अलग-अलग रेट मिल रहा है सेलम कानी 7,275 रुपे तक बिक रही है पाउडर बनाने के लिए इस्तमाल होने वाली हल्दी 9,000 से 10,000 तक है वही मीडियम सेलम 8,000 से 8,500 तक बिक रही है हाई सेलम हल्दी 11,000 से 12,000 है और लगड़ी हल्दी को 12,000 से लेकर 15,000 रुपे कुइंडल तक का भाव मिल रहा है ब्यूड़ पोर्ट माकेटाइंट्स टीवी अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं बिक ब्लिस 10 मिनट में लाएगा आपके घर दूद और दहीं बिक ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान साफे रहा है बुकान